हाई नमस्ते स्लाम वालेकूम उम्मीद करते हैं खहरे से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे आज लिए रेक्षिन वीडियो है वो बनी इस्राइल सुर्हा बनी इस्राइल के उपर है बनी इस्राइल का जिक्र मैंने काफी वार सुना है खास करके एंजीनियर मुहमद अली मिज़ रसाब की वीडियो में तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सुनते हैं इस स्राइल को फुरा डिटेल में और देखते हैं कि इस स्राइल में हमारे लिए किया मैंसज है उसको दार्रॉइड वाला है शुरू अल्ला का नाम लेकर जो बड़ा महर्बान नहायत रह्म वाला है वो गादर मुतलब जो हर खामी से पाक है एक रात अपने बंदे को मस्जिद हराम यानी खाना काबा से मस्जिद अक्सा यानी बैतलमक्दिस तक जिसके चारों तरफ हमने बरकतें रखी हैं ले गया ताके हम उसे अपनी खुद्रत की निशानियां दिखाएं बेशक वो सुनने वाला है देखने वाला है और हमने मुसा को किताब इनायत की थी और उसको बनी इसराईल के लिए रहनुमा मकर्रर किया था कि मेरे सिवा किसी को कारसाज न ठहराना एए उन लोगों की अवलाद जिनको हमने नूँ के साथ कष्टी में सवार किया था बेशक नूँ हमारे शुकर गुजार बंदे थे और हमने किताब में बनी इसराईल से कह दिया था कि तुम जमीन में दो दफ़ा फसाद मचाओगे और बड़ी सरकशी करोगे पस जब पहले वादे का वक्त आया तो हमने अपने सक्त लड़ाई लड़ने वाले बंदे तुम पर मसल्लत कर दिये और वो शेहरों के अंदर फैल गए और वो वादा पूरा हो कर रहा फिर हमने दूसरी बार तुम को उन पर घलबा दिया और माल और बेटों से तुमारी मदद की और तुम को जमात कसीर बना दिया अगर तुम नेकुकारी करोगे तो अपनी जानों के लिए करोगे और अगर आमाले बद करोगे तो उनका वबाल भी तुमारी ही जानों पर होगा फिर जब दूसरे वादे का वक्त आया तो हम ने फिर अपने बंदे भेजे ताके तुमारे चेहरों को बिगार दें और जिस तरह पहली दफ़ा मस्जिद बैतल मक्दिस में दाखिल हो गए थे उसी तरह फिर उसमें दाखिल हो जाएं और जिस चीज़ पर गलबा पाएं उसे तबाह कर दी अमीद है कि तुम्हारा परवर्दिगार तुम पर रहम करे और अगर तुम फिर वही हरकतें करोगे तो हम भी वही पहला सुलूग करेंगे और हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैत खाना बना रखा है ये कुरान वो रस्ता दिखाता है जो सबसे सीधा है और मुमिनों को जो नेक अमल करते हैं बिशारत देता है कि उनके लिए अजर आजीम है और ये भी बताता है कि जो आखिरत पर इमान नहीं रखते उनके लिए हमने दुख देने वाला अजाब तयार कर रखा है और इनसान जिस तरह जल्दी से भलाई मांगता है उसी तरह बुराई मांगता है और इनसान बड़ा जल्दबाज है और हमने दिन और रात को दो निशानिया बनाया है सो रात की निशानी को तारीक बनाया और दिन की निशानी को रोशन ताके तुम अपने परवर्दिगार का फजल यानी रोजी तलाश करो और बरसों का शुमार और हिसाब जानो और हमने हर चीज़ की बखूबी तफसील कर दी है और हमने हर इनसान की आमाल नामे को बसूरत किताब उसके गले में लटका दिया है और कियामत के रोज वो किताब उसे निकाल दिखाएंगे जिसे वो खुला हुआ देखेगा कहा जाएगा कि अपनी किताब पढ़ ले तू आज अपना आप ही हिसाब करने वाला काफी है जो शफस हिदायत अख्तियार करता है तो अपने लिए अख्तियार करता है और जो गुमराह होता है तो गुमराही का जरर भी उसी को होगा और कोई शक्स किसी दूसरे का बोज नहीं उठाएगा और जब तक हम पेगंबर न भेज लें अजाब नहीं दिया करते और जब हमारा इरादा किसी वस्ती के हलाक करने का हुआ तो वहां के आसूदा लोगों को फवाहिश पर मामूर कर दिया तो वो नाफर्मानिया करते रहे फिर उस पर अजाब का हुक्म साबित हो गया और हमने उसे हलाक कर डाला और हमने नू के बाद बहुत सी उम्मतों को हलाक कर डाला और तुमारा परवर्दिगार अपने बंदों के गुनाहों को जानने और देखने वाला काफी है सुनकर और दरगाहِ इलाही से रांदा होकर दाखिल होगा और जो शख्स आखिरत का खास्तगार हो और उसमें उतनी कोशिश करे जितनी उसे लाइक है और वो मुमिन भी हो तो ऐसे ही लोगों की कोशिश ठिकाने लगती है हम उनको और उनको सबको तुम्हारे परवर्दिगा की बख्षिश किसी से रुकी हुई नहीं देखो हमने किस तरह बास कुबास पर फजीरत बख्षी है और आखिरत दरजों में दुनिया से बहुत बरतर और बरतरी में कहीं बढ़कर है और अल्लह के साथ कोई और माबूद ना बनाना कि मलामतें सुनकर और बेकस होकर बेठे रह जाओगे और तुम्हारे परवर्दिगार ने इर्शाद फर्माया है कि उसके सिवा किसी की अबादत न करो और माबाप के साथ भलाई करते रहो अगर उन में से एक या दोनों तुम्हारे सामने बढ़ापे को पहुंच जाएं तो उनको उफ तक न कहना और न उने जो कुछ तुम्हारे दिलों में है तुम्हारा परवर्दिगार उससे बहुबी वाकिफ है अगर तुम नेक होगे तो वो रुजू लाने वालों को बखश देने वाला है और रिश्तेदारों और महताजों और मसाफिरों को उनका हक अदा करो और फुजूल खर्ची से माल उड़ाओ कि फुजूल खर्ची करने वाले तो शेतान के भाई हैं और शेतान अपने परवर्दिगार की नेमतों का कुफरान करने वाला यानी नाशुक्रा है और अगर तुम अपने परवर्दिगार की रहमत यानी फराख दस्ती के इंतजार में जिसके तुम्हें उम्मी की तरफ तवज्जो ना कर सको तो इन से नर्मी से बात कह दिया करो और अपने हाथ को ना तो घर्दन से बंदा हुआ यानी बहुत तंग कर लो कि किसी को कुछ दो ही नहीं और ना बिलकुल खोल ही दो कि सभी कुछ दे डालो और अन्जाम यह हो कि मलामत जदा और हस्रत बेश्च तुम्हारा परवर्दिगार जिसकी रोजी चाहता है फराख कर देता है और जिसकी रोजी चाहता है तंग कर देता है वो अपने बंदों से खबरदार है और उनको देख रहा है और अपनी आउलाद को मुफलिसी के खौफ से गतल ना करना क्योंकि उनको और तुमको हमी रिस्क देते ही कुछ शक नहीं कि उनका मार डालना बड़ा सक्त गुना है और जिना के पास भी न जाना कि वो बेहयाई है और बुरी राह है और जिस जानदार का मारना अल्लह ने हराम किया है उसे गतल ना करना मगर जाइस तोर पर यानी बफत्वा शरीयत और जो शक्त जल्म से गतल किया जाए हम ने उसके वारिस को इख्तिया दिया है कि जालिम कातिल से बदला ले तो उसको चाहिए के गतल के खिसास में ज्याक्ती न करे कि वो मनसूर फतायाब है और यतीम के माल के पास भी न फटकना मगर ऐसे तरीक से कि बहुत बेहतर हो यहां तक कि वो जवानी को पहुँच जाए और एहद को पूरा करो कि एहद के बारे में जरूर पुरसिश होगी और जब कोई चीज नापकर देने लगो तो पैमाना पूरा भरा करो और जब तोल कर दो तो तराजू सीधी रखकर तोला करो यह बहुत अच्छी बात और अंजाम के लिहास से भी बहुत बेहतर है और एए बंदे जिस चीज़ का तुझे इल्म नहीं उसके पीछे न पड़ कि कान और आँख और दिल इन सब आजा के बारे में जरूर बास पुरस होगी और जमीन पर अकड़ कर और तन कर मत चल कि तु जमीन को फार तो नहीं डालेगा और ना लंबा होकर पहाडों की चोटी तक पहुँच जाएगा इन सब आधतों की बुराई तेरे परवर्दिगार के नजदीक बहुत नापसंद है ऐ पेगंबर ये उन हिदायतों में से हैं जो अल्ला ने हिकमत की बातें तुम्हारे तरफ वही की हैं और अल्ला के साथ कोई और माबूद ना बनाना कि ऐसा करने से मलामत जदा और रांदाए दरगाह बनाकर जहन्नम में डाल दिये जाओगे बुश्रिको क्या तुम्हारे परवर्दिगार ने तुमको तो लड़के दिये और अपने लिए फरिष्टों को बेटियां बनाया कुछ शक नहीं कि ये तुम बड़ी नामाकूल बात कहते हो और हमने इस पुरान में तरह तरह की बातें बयान की हैं ताके लोग नसीहत हासल करें मगर वो इस से और बिदग जाती हैं कह दो कि अगर अगर अल्लह के साथ और माबूद होती जैसा के ये कहते हैं तो वो जरूर अर्श वाले की तरफ लड़ने भिड़ने के लिए रस्ता निकालते वो पाक है और जो कुछ ये बकवास करते हैं उस से उसका रुटबा बहुत आली है सातों आस्मान और जमीन और जो लोग उन में हैं सब उसी की तश्वी करते हैं और मखलुकात में से कोई चीज़ नहीं मगर उसकी तारीफ के साथ तश्वी करती है लेकिन तुम उनकी तश्वी को नहीं समझते बेशक वो बुर्दबार है गफ़ार है और एए नबी जब तुम पुर्ण पढ़ा करते हो तो हम तुम में और उन लोगों में जो आखिरत पर इमान नहीं रखते छुपा हुआ पर्दा यानि हिजाब डाल देती हैं और उनके दिलों पर भी पर्दे डाल देती हैं कि उसे समझ न सकें और उनके कानों में सिकल पैदा कर देती हैं और जब तुम कुरान में अपने परवर्दिगार यक्ता का जिकर करते हो तो वो लोग बिदग जाती हैं और पीट फेर कर चल देती हैं ये लोग जब तुम्हारी तरफ कान लगाते हैं तो जिस नियत से ये सुनते हैं हम उसे खूब जानते हैं और जब ये सरगोशियां करते हैं यानि जब जालिम कहते हैं कि तुम तो एक ऐसे शख्स की पैरवी करते हो जिस पर जादू किया गया है देखो इन्होंने किस किस तरह की तुम्हारे बारे में बाते बनाई हैं सो ये गुमराह हो रहे हैं और गस्ता नहीं पा सकते और कहते हैं कि जब हम मरकर बोसीदा हड्डियां और चूर चूर हो जाएंगे तो क्या असरे नौ पैदा होकर उठेंगे कह दो कहा तुम पत्थर हो जाओ या लोहा या कोई और चीज़ जो तुम्हारे नस्दीक पत्थर और लोहे से भी ज़्यादा सकत हो जट कहेंगे कि भला हमें दुबारा कौन जिलाएगा कह दो कि वही जिसने तुम को पहली बार पैदा किया तो ताजब से तुमारे आगे सर हिलाएंगे और पूछेंगे कि ऐसा कब होगा कह दो अमीद है कि जल्द होगा जिस दिन वो तुम्हे पकारेगा तो तुम उसकी तारीफ के साथ जवाब दोगे और ख्याल करोगे कि तुम दुनिया में बहुत कम मुद्द रहे और मेरे बंदों से कह दो कि लोगों से ऐसी बातें कहा करें जो बहुत पसंदीदा हूं क्योंकि शैतान बुरी बातों से उनमें फसाद डलवा देता है कुछ शक नहीं कि शैतान इनसान का खुला दुश्मन है तुम्हारा परवर्दिगार तुम से खूब वाकिफ है अगर चाहे तो तुम पर रहम करे या अगर चाहे तो तुमें आजाब दे और हमने तुम को उन पर दारोगा बना कर नहीं भेजा और जो लोग आसमानों और जमीन में हैं तुम्हारा परवर्दिगार उनसे खूब वाकिफ है और हमने बाद पैगंबरों को बाद पर फजीलत बखशी और दाओत को जबूर इनायत की कहो के मुश्रिकों जिन लोगों के निजबत तुमें माबूद होने का गुमान है उनको बुला देखो वो तुम से तकलीफ के दूर करने या उसके बदल देने का कुछ भी इक्तियार नहीं रखते ये लोग जिनको अल्ला के सिवा पकारते हैं वो खुद अपने परवर्दिगार के हां जरीय तकर्रुब तलाश करते रहते हैं कि कौन उनमें अल्ला का ज्यादा मुकर्रब होता है और उसकी रहमत के उम्मीदवार रहते हैं और उसके अजब से खौफ रखते हैं बेशक तुम्हारे परवर्दिगार का अजब डरने की चीज़ है और कुफर करने वालों की कोई बस्ती नहीं मगर कियामत के दिन से पहले हम उसे हलाक कर देंगे या उसे सफ अजब देंगे ये किताब यानी तकदीर में लिखा जा चुका है और हमने निशानिया भेजनी इसलिए माकूफ कर दी कि पहले लोगों ने इसकी तकदीब की थी और हमने समूत को उंटनी नबुवत सौले की खुले निशानी दी तो उन्होंने उस पर जल्म किया और हम जो निशानिया भेजा करती हैं तो डराने को और जब हमने तुमसे कहा कि तुम्हारा परवर्दिगार लोगों का इहाता किये हुए है और जो मनजर हमने तुमें दिखाया उसको लोगों के लिए आजमाईश किया और इसी तरह थूहर के दरखत को जिस पर गुरान में लानत की गई और हम उन्हें डराते हैं तो इससे उनकी सरकशी में इजाफा होता है और जब हमने फरिष्टों से कहा कि आदम को सजदा करो तो सब ने सजदा किया मगर अबलीस ने ना किया बोला कि भला मैं ऐसे शख्स को सजदा करूं जिसको तूने मिट्टी से पैदा किया है और अजराह तंस कहने लगा कि देख तो यही वो है जिसे तूने मुझे पर फजीलत दी है अगर तू मुझे को कियामत के दिन तक की महलत दे तो मैं थोड़े से शख्सों के सिवा इसकी तमाम उलाद की जड़ काटता रहूँगा अल्ला ने फरमाया यहां से चला जा जो शख्स इन में से तेरी पैरा भी करेगा तो तुम सब की जजा जहन्नम है और वो पूरी सजा है और इन में से जिसको बहका सके अपनी आवाद से बहकाता रह और इन पर अपने सवारों और पैादों को चढ़ा कर लाता रह और इनके माल और उलाद में शरीक होता रह और इन से वादा करता रह और शेतान जो वादे इन से करता है सब धोका है जो मेरे मुखलिस बंदे हैं उन पर तेरा कुछ जोर नहीं और आई पेगंबर तुम्हारा परवर्दिगार कारसास काफी है तुम्हारा परवर्दिगार वो है जो तुम्हारे लिए समंदर में कش़ियां चलाता है ताकि तुम उसके फजल से रोजी दलाश करो बे शक वो तुम पर मह medal है और जब तुमको समंदर में तकलीफ पहुँचती है यानि डूबने का खौफ होता है तो जिनको तुम तुम पकारा करते हो सब उस परवर्दिगार के सिवा गुम हो जाती है फिर जब वो तुमको डूबने से बचाकर खुश्की की तरफ ले जाता है तो तुम मूँ फेर लेते हो और इंसान है यी नाशुक्रा क्या तुम इस से बे खौफ हो कि अल्लह तुमें खुश्की की तरफ ले जाकर जमीन में धंसा दे या तुम पर संग्रेजों की भरी हुई आधी चला दे फिर तुम अपना कोई निगहबान न पाओ और हमने बनी आदम को इज़त बख्षी और उनको खुश्की और तरी में सवारी दी और पाकीजा रोजी अता की और अपनी बहुत सी मखलुकात पर फजीलत दी जिस दिन हम सब लोगों को उनके पेशवाओं के साथ बलाएंगे तो जिनके आमाल की किताब उनके दाने हाथ में दी जाएगी वो अपनी किताब को खुश हो होकर पढ़ेंगे और उन पर धागे बराबर भी जल्म न होगा और जो शफस इस दुनिया में अंदा हो वो आखिरत में भी अंदा होगा और नजात के रस्ते से बहुत दूर और आए पेगंबर जो वही हमने तुम्हारी तरफ भेजी है गरीब था कि ये काफिर लोग तुमको उससे बहका दे ताके तुम उसके सिवा और बाते हमारे निस्बत बना लो और उस वक्त वो तुमको दोस्त बना ले दे और अगर हम तुमको साबित कदम ना रहने देते तो तुम किसी कदर उनकी तरफ माईल होने ही लगे थे उस वक्त हम तुमको जिन्दगी में भी अजाब का दुगना और मरने पर भी दुगना मज़ा चखा दे फिर तुम हमारे मुकाबले में किसी को अपना मददगार न पाते और करीब था कि ये लोग तुम्हें जमीन मक्का से फिसला दें ताके तुम्हें वहां से निकाल दें और उस वक्त तुम्हारे बाद ये भी न रहते मगर कम जो पेगंबर हमने तुम से पहले भेज़े थे उनका और उनके बारे में हमारा यही तरीक रहा है और तुम हमारे तरीक में तगयरो तबद्दूल न पाओगी ऐ मुहम्मद स्लिल्लाह अलेह वाली वसल्म सूरत के ढलने से रात के अंधेरे तक जोहर, आसर, मगर्ब, ईशा की नमाजें और सुभ को कुरान पढ़ा करो क्योंके सुभ के वक्त कुरान का पढ़ना फरिष्टों की हाजरी का माका होता है और बाज हिस्से शब में बेदार हुआ करो और तहजद के नमाज पढ़ा करो ये शब खेजी तुम्हारे लिए एक इजाफी हमल है अमीद है कि अल्लह तुमको मकाम महमूद पर फाइज फरमाए और कहो कि आई परवर्दिगार मुझे मदीने में अच्छी तरह दाखिल कीजो और मक्के से अच्छी तरह निका लियो और अपने हांसे जोर उक्वत को मेरा मददगार बनाईओ और कह दो कि हक आ गया और बातल नाबूद हो गया बेशक बातल नाबूद होने वाला है और हम गुरान में वो चीज नाजल करते हैं जो मौमिनों के लिए शिफा और रहमत है और जालिमों के हक में तो इससे नुकसान ही बढ़ता है और जब हम इनसान को नेमत बखशते हैं तो रूगरदा हो जाता है और पहलू फेर लेता है और जब उसे सक्ती पहुंचती है तो नाउमीद हो जाता है कह दो के हर शखस अपने तरीक के मताबिक अमल करता है तो तुम्हारा परवर्दिगार उस शखस से खूब वाकिफ है जो सबसे ज्यादा सीधे रस्ते पर है और तुम से रूख के बारे में सवाल करते हैं कह दो के वो मेरे परवर्दिगार का एक हुक्म है और तुम लोगों को बहुत ही कम इल्म दिया गया है और अगर हम चाहें तो जो किताब हम तुम्हारी तरफ भेशती हैं उसे दिलों से महव कर दें फिर तुम उसके लिए हमारे मकाबले में किसी को मददगार न पाओ मगर उसका काईम रहना तुमारे परवर्दिगार की रहमत है कुछ शक नहीं कि तुम पर उसका बड़ा फजल है कह दो कि अगर इनसान और जिन इस बात पर मुझतमे हूं कि इस पुरान जैसा बना लाएं तो इस जैसा न ला सकेंगे अगर्चे वो एक दूसरे के मददकार हूं और हमने पुरान में सब बातें तरह तरह से बयान कर दी हैं मगर अक्सर लोगों ने इंकार करने के सिवा कुबूल ना किया और कहने लगे कि हम तुम पर इमान नहीं लाएंगे हम पर आस्मान के टुकड़े गिरा दो या अल्ला और फरिष्टों को हमारे सामने ले आओ या तुम्हारा सोने का घर हो या तुम आस्मान पर चढ़ जाओ और हम तुम्हारे चढ़ने को भी नहीं मानेंगे जब तक के कोई किताब ना लाओ जिसे हम पढ़ भी ले कह दो कि मेरा परवर्दिगार पाक है मैं तो सिर्फ एक पैगाम पहुँचाने वाला इनसान हूँ और जब लोगों के पास हिदायत आ गई तो उनको एमान लाने से इसके सिवा कोई चीज माने नहुई के कहने लगे कि क्या Allá ने आदमी को पैगंबर करके भेजा है कह दो कि अगर जमीन में फरिश्टे होते कि इसमें चलते फिरते और रहते बसते तो हम उनके पास किसी फरिश्टे को पैगंबर बना कर भेज़ते कह दो कि मेरे और तुमारे दरम्यान اللہ ہی گواہ کافی ہے वो ही अपने बंदों से खबरदार है और उनको देखने वाला है और जिस शक्स को अल्ला हिदायत दे वो ही हिदायत याब है और जिन को गुमराह रहने दे तो तुम अल्ला के सिवा उनके रफिक नहीं पाऊगे और हम उनको गयामत के दिन अंधे मू, अंधे, गूंगे और बहरे बना कर उठाएंगे और उनका ठिकाना दोजख है जब उसकी आग बुजने को होगी तो हम उनको अजाब देने के लिए उसे और भड़का देंगे ये उनकी सजा है इसलिए कि वो हमारी आयतों से कफर करते थे और कहते थे कि जब हम मर कर बुसीदा हड़िया और रेजा रेजा हो जाएंगे तो क्या सरे नौ पैदा किये जाएंगे क्या उनूने नहीं नहीं देखा कि अल्लह जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया है इस बात पर कादिर है कि उन जैसे लोग पैदा कर दे और उसने उनके लिए एक वक्त मकरर कर दिया है जिसमें कुछ भी शक नहीं तो जालिमों ने इनकार के सिवा उसे खुबूल ना किया कह दो कि अगर मेरे परवर्दिगार की रहमत के खजाने तुम्हारे हाथ में होते तो तुम खर्च हो जाने के खौफ से उनको बंद कर रखते और इनसान दिल का बहुत तंग है और हम ने मुसा को नौ खुली निशानिया दी तो बनी इसराइल से दर्याफ़ कर लो कि जब वो उनके पास आए तो फिरौन ने उनसे कहा के मुसा मैं ख्याल करता हूँ कि तुम पर जादू किया गया है उन्हों ने कहा कि तुम ये जानते हो कि आस्मानों और जमीन के परवर्दिगार के सिवा इसको किसी ने नाजल नहीं किया और वो भी तुम लोगों के समझाने को और आए फिरौन मैं ख्याल करता हूँ कि तुम हलाक हो जाओगे तो उसने चाहा कि उनको सरजमीन मिसर से निकाल दे तो हमने उसको और जो उसके साथ थे सब को डुबो दिया और उसके बाद बनी इसराइल से कहा कि तुम उस मुलक में रहो सहो फिर जब आखिरत का बादा आ जाएगा तो हम तुम सब को जमा करके ले आएंगे और हमने उस पुरान को सचाई के साथ नाजल किया है और वो सचाई के साथ नाजल हुआ और आए मुहम्मद صلی اللہ علیہ وآली वसलम हमने तुम को सिर्फ खुशखवरी देने वाला आहिस्ता आहिस्ता उता रहा है कह दो कि तुम इस पर एमान लाओ या ना लाओ ये फी नफस ही हक है जिन लोगों को इस से पहले इल्म किताब दिया गया है जब वो इनको पढ़कर सुनाया जाता है तो वो ठोड़ियों के बल सजदे में गिर पढ़ते ही और कहते हैं कि हमारा परवर्दिगार पाक है बेशक हमारे परवर्दिगार का वादा पूरा होकर रहा और वो ठोड़ियों के बल गिर पढ़ते ही और रोते जाते ही और उस से उनको और ज्यादा आजिजी पैदा होती है चूंके आयत सजदा तिलावत की गई है लहाजा सामेईन को सजदा वाजिब है कह दो कि तुम माबूद बरहक को अल्लह के नाम से पकारो या रह्मान के नाम से जिस नाम से पकारो उसके सब नाम अच्छे हैं और नमाज ना बुलंद आवास से पढ़ो और ना आहिस्ता बलके इसके बीच का तरीका अख्तियार करो और कहो के सब तारीफ अल्लह ही को है जिसने न तो किसी को बेटा बनाया है और न उसकी बादशाही में कोई शरीक है और न इस वज़ा से कि वो आजिज़ नातवा है कोई उसका मददगार है और उसको बड़ा जानकर उसकी बड़ाई करते रहो है तो लाइक अबरी सुरहा ये सुरहा भी बहुत अच्छी है और इससे कई और चीज़े पता चली है जैसे कि एक तो कभी भी अगर आपके पास बहुत सारी दौलत है तो आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि मतलब मैं अपने आप में गुमान नहीं होना चाहिए कि मैं तो इतना उचा हो गया या मतलब मेरा दरज़ा इतना बड़ा हो गया क्योंकि मेरे पास इतनी प्रोपर्टी है या इतना पैसा है क्योंकि ना तो आप इस जमीन को फार सकते हो और नहीं आप इतने उचे कभी हो सकते हो कि आप किसी पहाड को छू लो तो यह चीज इसमें मेंशन की गई है और दूसरा की नजायज खर्चा नहीं करना चाहिए जैसे लोगों के पास अगर ज्यादा पैसा होता है तो जो चीजों की रुकार्मेंट उने नहीं भी होती उनक को तो ऐसा नहीं की मतलब आपने अपना सब कुछ ही लुटा दिया उसके उपर और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि सामने वाले का पेट भी भी भरा तो वह सारी चीजे नाप तोलके करनी चाहिए और अगर आप किसी को किसी ऐसे प्रोफेशन में हो जहां पर आपको किसी को क इंशूर करते थे कि वह किसी के साथ धुका धरी ना हो जाए या किसी के साथ कुछ गलत ना हो वह हमेशा हर चीज को अच्छे से प्रोपरली मेजर करके ही देते थे उनकी ऑनिस्टी के लिए हर इंसान उनको अप्रिशेट भी करता था उस टाइम पे और एडम के बार में त मतलब आप इसके साथा करो सबने सजदा कि या था लिकन इन अभर लीज़ आ बोल ले जे ता कि उन्लास के यह लगा था कि तो अन्होंने ही मतलब मैं उनको इंस्रेक्शन दी है उनके अगेंस चले जाए तो इबलीस नहीं उनको भड़काया था कि उन्होंने वो फ्रूट खा लिया था और उसके बाद में काफी चीज़ें हुई जो कि नहीं होनी चीगे थी वो इस सारी चीज़ें हैं जो इस सुरहा में मेंशन की गई हैं और जैसा कि हमेशे बोला जाता है कि खुदा ने हमारे लिए हर सुरहा को बहुत खोल खोल के बताया है कि मतलब जिससे की हर इंसान को वो अच्छे से समझ आ सके, उसका क्या मैसेज है हमारे लिए, खुदा हमसे क्या चाहते हैं, वो सब चीजे इंसानों को अच्छे से बता चल सके ताकि इंसान जीते जी अपनी जिंदगी को एक सही रहा पे लेके जा सके और सही नेकिया कर सके, कभी कुछ ऐसा गलत ना करे जो कि उससे एक्सपेक्टिव नहीं है तो बहुत अच्छी सुरा है ये भी और आज की स्यूटियो को हमें ही खतम करते हैं, बाब बाई